चाड़क के IIS Academy में आप सभी का स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं लीथियम पे जो की हाल ही में चर्चा में बना हुआ है राजस्तान के नागोर जिले में लीथियम का बड़ा भंडार मिला है कहा जा रहा है कि नए भंडार से देश की लीथियम समंदी 80% जरूरत पूरी हो जाएगी फिलहाल भारत लीथियम के लिए दूसरे देशों पर निर्भर है उन देशों में चीन भी शामिल है आसार है कि आने वाले समय में लीथियम के लिए हमें चीन पर निर्भण नहीं रहना पड़ेगा इससे पहले जन्वरी में ही जम्मू कश्मीर के 80 जिले से भी लीथियम का बड़ा रिजर्व मिल चुका है और उससे भी पहले कर्णाटक में भी लीथियम पाय जा चुका है पर लीथियम के भंडार मिले हैं, वहाँ साल 1914 में अंग्रेजों ने टंग्स्टन डूना था, पिछले कई सालों से यहाँ खरनन का काम बंद पड़ा रहा, अब टंग्स्टन के साथ साथ लीथियम का भंडार मिलना देश के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है, ये उपलब से नर्म और हलकी धातू भी है, यह इतनी नर्म होती है कि कोई इसे सबजी के चाकू से काट ले, और हलकी इतनी की पानी में रख दो तो ये त्यारने लगे, यह रासायनिक उर्जा को स्टोर करती है और इसे विदुत उर्जा में बदलती है, लीथियम आज घर में हर चार् जैसे लोहा, सोना और चांदी है, मानक परिस्तितियों में लीथियम को सबसे हलकी धातू और सबसे हलका ठोस तत्व माना जाता है, एक टन लीथियम की मार्केट वैल्यू के अगर बात करें तो यह लगभग 58,000,000,000 रुपय होती है, लीथियम मुख्य तोर पर बैटरी बन लगी, मॉबाइल, फोन, कैमरा, लैप्टॉप, कम्प्यूटर तक सब में लीथियम बैटरी लगने लगी, इतना ही नहीं पेट्रोल डीजल से चलने वाली गाडियों में भी लीथियम बैटरी लग गई, इलेक्ट्रोनिक वाहनों में भी यही बैटरी होती है, इसके दो ब इस समय हर बैटरी पैक के लिए लग भग 8 किलो लीथियम की जरूरत होती है, भारत का आर्थिक रूप से निकालने योग्य लीथियम बंडार 184.4 मिलियन इलेक्ट्रोनिक कारों को बिजली देने के लिए परियाप्त होना चाहिए, ऐसा अनुमान है अब हम बात करेंगे कि भारत को इससे क्या फाइदा होगा, इलेक्ट्रोनिक वाहनों की और शिफ्ट होने का भारत का जो लक्षे है, उसे इसने बूस्ट मिलेगा क्योंकि अभी इलेक्ट्रोनिक कार या दूसरे वाहनों के दाम काफी जादा है, इसके पीछे बड़ी वज असी फिस्दी लीथियम चीन से खरीदता है, भारत सरकार का लक्षे है कि 2030 तक 30 फिस्दी कार, 70 फिस्दी तक कॉमर्शल वाहन, 80 फिस्दी तक 2 पईया और 3 पईया वाहन इलेक्ट्रोनिक हो, जम्मू कश्मीर और राजस्तान में मिला भंडार इस लक्षा को पाने में मदद कर सकता है, भारत इलेक्ट्रोनिक वाहनों को बैनिफेक्ट्रिंग हब बन सकता है, इलेक्ट्रोनिक वाहनों की कीमतों में भी काफी कमी हो जाएगी क्योंकि इतनी कीमतों में करीब 45 फिस्दी हिस्दा बैटरी का ही होता है, यानि कि जो इलेक्ट्रोनिक वाहन बनते ह उसमें सबसे महेंगे पार्ट्स में ये बैटरी एक मुख्य भाग होती है अगर हम बात करें कि भारत के अलावा लीथियम और कहां पाय जाता है तो एक रिपोर्ट के अनुसार जो की 3 जुन 2022 को आई थी उसके अनुसार बोलेविया में सबसे ज़ादा लीथियम डिपोजिट मिलते हैं इसके बाद चिली, आस्ट्रेलिया, चीन और अर्जेंटीना में भी इसके डिपोजिट मिलते हैं भारत की पहली बड़ी लीथियम डिपोजिट की खुश दो साल पहले करनाटक में की गई थी यहां 16 सो टन का भंडार मिला था एक अन्य रिपोर्ट के अनुसार भारत के पास अब दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा लीथियम भंडार है इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू सो मच